हेलो फ्रेंड्स, आज अपन बात करने वाले हैं Eltas L Tablets के बारे में। देखिए, ये जो टेबलेट है एक प्रकार से एंटी एलर्जिक मेडिसिन है। तो आज अपन बात करने वाले हैं कि किन किन परेशानियों में अपन इस मेडिसिन का उपयोग कर सकते हैं, इस टेबलेट को लेने के बाद क्या क्या बेनिफिट और साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखना ताकि आपको इस टेबलेट के बारे में पूरी नॉलेज मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, Eltas L tablet, ये जो टेबलेट है एक प्रकार से कॉम्बिनेशन मेडिसिन है। इसके अंदर दो इंग्रेडिएंट्स दिए गए हैं, लेवोसेट्राजिन, montelukast. देखिए, अब अपन बात कर लेते हैं कि ये जो कंटेंट से क्या काम आते हैं। तो देखिए, इसके अंदर जो levocetirizine montelukast है, यह है अपनी एलर्जिक समस्याओं से राहत देने के लिए इस साल्ट का उपयोग किया जाता है। अपन बात कर लेते हैं कि ये जो मेडिसिन है किन किन समस्याओं में अपन को इसका उपयोग करना होता है। तो देखिए, ये जो स्किन एलर्जी हो जाती है, कई बार अपनी स्किन के ऊपर चकत्ते के निशान वगैरह आ जाते हैं, तो इस प्रकार की एलर्जी में भी इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। साथ में जैसे कि सर्दी के लक्षण, बहती हुई नाक रहती है, नाक से हमेशा पानी आता रहता है, या छींकें बार बार आती है, खुजली रहती है, आंखों के अंदर से पानी आता है, या फिर अपनी स्किन के ऊपर हल्की फुल्की एलर्जी की वजह से सूजन आ जाती है। मतलब कि जो कि सर्दी के लक्षण होते हैं एलर्जी वाले, जुकाम वगैरह, तो उससे राहत देने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। कई बार ऐसा होता है कि जो पेशेंट होते हैं उनको गर्मियों के अंदर भी मतलब कि हमेशा ही जुकाम की जैसे सिम्टम्स नज़र आते हैं, सुबह उठते समय उनको छींकें बार बार आती है, तो इस प्रकार की समस्याओं से यह जो टेबलेट है बहुत ही अच्छा राहत देती है। एलर्जिक सिम्टम्स को ये जो टेबलेट है रोकने में काफ़ी अच्छी मदद करती है। देखिए, कई कई पेशेंट ऐसे होते हैं जिनकी मतलब कि गर्मियों के अंदर भी सुबह उठने के बाद नाक बहती रहती है, छींकें आती रहती है, तो इस प्रकार की जो सीवियर एलर्जिक सिचुएशन रहती है उसमें यह टेबलेट काफ़ी अच्छी मदद करती है। देखिए, मैं आपको बता दूं कि ये जो Eltas L tablet है, यदि यह Eltas L के नाम से नहीं मिले तो आप इसे montek_lc के नाम से भी मेडिकल स्टोर से purchase कर सकते हैं। लेकिन फिर भी यदि यह इसकी ब्रांड नेम के नाम से नहीं मिले तो आप इसे levocetirizine montelukast के नाम से मेडिकल स्टोर से purchase कर सकते हैं। मेडिकल स्टोर वाला बहुत ही आसानी से आपको ये जो मेडिसिन है दे देगा। तो देखिए, अब अपन बात कर लेते हैं इस टेबलेट की डोज के बारे में। तो देखिए, आप डेली सोते समय इस टेबलेट का उपयोग कर सकते हैं। यदि आप रात को इस टेबलेट का इस्तेमाल करोगे तो आप जब भी सुबह उठोगे तो आपको छींकें वगैरह आती है तो उसमें आपको राहत देखने को मिलेगी। और यदि आप इसे दिन में उपयोग करोगे तो आपको दिन के अंदर बिल्कुल भी ऐसी एलर्जिक समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो आपकी यह कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितनी एलर्जिक समस्याएं हैं, उसके हिसाब से आप इसे सुबह शाम भी ले सकते हैं। और यदि आपको सुबह सुबह प्रॉब्लम रहती है तो आप इसे रात को सोते समय भी ले सकते हैं।
अपन इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करें तो वैसे आपको इसके कुछ भी साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन फिर भी यदि आप इसका इस्तेमाल करते हो तो आपको मतलब कि स्किन के ऊपर एलर्जिक रिएक्शन होने लग जाए तो इस प्रकार की समस्याएं हो जाए तो आप इस टैबलेट का उपयोग करना बंद कर दें और अपने doctor की सलाह के अनुसार ही इस मेडिसिन का उपयोग करें। देखिए, अभी मैं जिस टैबलेट का रिव्यू कर रहा हूं उस टैबलेट की प्राइस है एक सौ पिचहत्तर रुपये। यदि आप अन्य ब्रांड की कोई दूसरी टैबलेट लेते हो जिसके अंदर लेवोसेट्राजिन मोंटेलुकास्ट दिया गया हो तो उसकी प्राइस में आपको कम ज़्यादा देखने को मिल सकता है। तो देखिए, मैंने आप सभी को इस वीडियो में बता दिया है Eltas L Tablets के बारे में कि कब और कैसे अपन को इस मेडिसिन का उपयोग करना होता है और इस मेडिसिन को लेने के बाद क्या-क्या बेनिफिट और साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। पूरी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। तो यदि आपको इस वीडियो से थोड़ी भी नॉलेज मिली तो यार वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कर देना और चैनल को अगर आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE करके बेल आइकन को दबा देना ताकि जब भी हम अगला वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।